नमस्कार दोस्तो एवन स्टडीज में आपका स्वागत है तो दोस्तो अगर आपको मेरी वीडियो से हेल्प मिलती है आपके लिए हेल्फुल है तो प्लीस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और एंड तक जरूर देखिएगा तो दोस्तो टाइम वेस्ट ना करते हम आज की वीडियो के बारे में बात करते हैं आज की जो वीडियो है वो है एच्पी एसी रिक्रूट्मेंट 2019 के रिगार्डिंग जिसमें हरियाना लोग सेवा आयोग के अंतरगत डिप्ति डिरेक्टर की बरती निकली है जिसकी लाज डेट है 24 जून तो उसके बारे में डिटेल में आपको बता देता हूँ आगे बढ़ते हैं इसमें जो विबागय पदों की संख्या है वो है टोटल पांच ठीक है विबादिय पदों का विवरन संस्ता का नाम है हरियाना लोग सेवा आयोग पद का नाम है डिप्ति डिरेक्टर वेतन इसका रहेगा 15600 से लेके 19100 तक ठीक अब बात करते हैं क्वालिविकेशन की तो आपकी डिग्री होनी चाहिए डिग्री इंजीनरिंग और टेकनोलोजी विद फर्स्ट डिवीजन फ्रॉम रिकगनाइज़ यूनिवर्स्ट्री ठीक है और आपका हिंदी और संस्कृत में से एक सब्जेक्ट होना चाहिए मैट् गवर्मेंट गवर्मेंट अंडर्टेकिंग डिपार्टमेंट में ठीक है और इसमें जो एज लिमिट है वह मिनीमम 21 साल और मैक्सिमम 45 साल है और एस समंदी जो बेनिफिट हैं वह आपको जरूर मिलेंगे इसके बाद बात करते हैं अवेदन की मतलब कितनी फीस है और कैसे पैकर नहीं है यह आपका मैं बता देता हूं कैटेगरी जो मेल कैंडीडेट से जेर्णल कैटेगरी के उनको 500 पर फीस हैं उनके लिए और जो फीमिल है और ऑल एक्सोपक्चिस रुपे BM K कैंडीट के लिए कोई बी चार्जिस नहीं है ठीकेदों थीका दोस्तों तो एकब बार description box link को open करके जरूर पढ़ लीजिएगा वहां पर फूरी detail में बताया गया है और इसकी last date जो है 24 June है आपको 24 June से पहले इस form को apply करना है और बस यही है आज की वीडियो में अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है आपके लिए helpful है तो वीडियो को like जरूर कीजिएगा और comment box में write down कीजिए आपको वीडियो कैसी लगी thank you friends